Hello everyone, welcome back to As Neet. तो आज के वीडियो में हम बात कर रहे होंगे ऑल इंडिया कोटा या फिर MCC ROUND-3 की एक्सपेक्टेड CUT OFF के बारे में कि अगर आपकी इतनी CUT OFF है तो डेफिनेटली आपको MBBS इस साल पक्का मिल ही जाएगा, क्योंकि इससे पहले हमने जो भी प्रेडिक्शन की थी राउंड फर्स्ट की और राउंड सेकंड की, तो वो टू द पॉइंट है, यानी कि अप टू द मार्क है, यानी कि जो हमने प्रेडिक्ट की थी एग्जैक्टली वही है। तो थर्ड राउंड की भी हम आपको बताएंगे, बट काफ़ी सारे स्टूडेंट के माइंड में ये क्वेश्चन आ सकता है कि अभी तो सेकंड राउंड कंप्लीट भी नहीं हुआ और आप थर्ड राउंड की CUT OFF क्यों बता रहे हो। तो वो इसके बारे में मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा। उससे पहले नए हो चैनल पर तो सब्सक्राइब कर देना चैनल को, और अभी तक लाइक कर ही दिया होगा, नहीं किया है तो फिर से कर दो, और बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना, और जितने प्लेटफॉर्म आप यूज़ करते हो प्लीज़ वहाँ पर इस वीडियो को और इस चैनल को ज़रूर शेयर करना, क्योंकि वीडियोस बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, आपको ऑथेंटिक न्यूज़ बताने में बहुत ज़्यादा सर्च करने की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत इस वीडियो बनाने में लगती है। तो आप प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास शेयर ज़रूर किया करें इस चैनल को, ताकि फ़ायदा हो और हमें भी मोटिवेशन मिल पाए लाइक और सब्सक्राइब के थ्रू। बाकी हम आपको इसी तरीके से पूरी काउंसलिंग के थ्रू इसी तरीके से अपडेट देते रहेंगे, जिस तरीके से हम देते आए हैं एकदम एग्जैक्टली वही, उसी तरीके से हम कोशिश करेंगे कि यहाँ पर भी देते रहें आगे भी। तो इस वीडियो में एक्सपेक्टेड CUT OFF के बारे में बात कर रहे होंगे। तो मैंने एक क्वेश्चन अभी आपसे पूछा था, यानी कि आपके माइंड में आ रहा होगा कि अभी क्यों आप बता रहे हो, तो इसका रीजन मैं आपको बताता हूँ पहले क्लियर, उसके बाद में मैं CUT OFF तो आपको स्कोर बताऊंगा ही, तो उससे आप डेफिनेटली अपना स्कोर के अकॉर्डिंग चीज़ों को देख सकते हो। तो बताने का रीज़न ये है कि अभी तक स्टेट का सेकंड राउंड अभी स्टार्ट हुआ नहीं है, क्योंकि ऑल इंडिया कोटे का जो सेकंड राउंड है उसकी जो है रिपोर्टिंग अभी चल रही है। तो जिनको जो जो कॉलेज अलॉट हुए हैं तो वहाँ पर उनको वो रिपोर्टिंग करनी है उस जगह पर जहाँ पर उनको कॉलेज अलॉट हुआ है फिजिकली तरीके से। तो ये रीज़न है, और रीज़न अब कंप्लीट मैं आपको बताता हूँ डिस्कस करके कि तो इससे बच्चों को फ़ायदा क्या होगा कि सेकंड राउंड में है कि अपने अपने स्टेट के अकॉर्डिंग स्टेट काउंसलिंग के अंदर हो सकता है उनको कॉलेज ना मिले, क्योंकि बहुत से स्टेट ऐसे होते हैं जिनकी CUT OFF ऑल इंडिया कोटे के मामले में अगर कंपैरिजन किया जाए तो बहुत ज़्यादा हाई रहती है। जैसे कि राजस्थान स्टेट को ही आप ले लो तो कितनी ज़्यादा हाई CUT OFF गई थी, यानी कि फर्स्ट राउंड की CUT OFF थी ऑल इंडिया कोटे की 618 नंबर, बट राजस्थान स्टेट के फर्स्ट राउंड की CUT OFF है 632 नंबर। तो इससे आप एक आइडिया लगा सकते हो कि कितने ज़्यादा यहाँ पर CUT OFF हाई रहती है। तो उसी तरीके से बच्चे प्रीफर करते हैं कि उनको ऑल इंडिया कोटे के थ्रू कॉलेज कोई मिले जो कि उनके स्टेट से हो सकता है बेटर तो ना हो, बट कम से कम उनको कॉलेज तो मिल रहा है इस साल, MBBS तो मिलेगा।
क्योंकि बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जिनका स्कोर उतना ज़्यादा नहीं होता है कि वो अपना पसंद का कॉलेज ले पाएँ, बट एनी how उनको कॉलेज चाहिए होता है, तो बस वो उसी की तलाश कर रहे होते हैं। तो उन बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वीडियो हो जाता है कि उनको स्टेट में चांसेस बहुत कम है क्योंकि ऑल इंडिया कोटे में नहीं हुए, तो जो वो अगर ऐसे स्टेट से बिलोंग करते हैं राजस्थान वगैरह से, तो वहाँ की CUT OFF तो ऑलरेडी हाई रहती है। तो वो चाहते हैं कि वो थर्ड राउंड के अंदर कॉलेज कोई मिल पाए। अगर उनको कोई ये इन्फॉर्मेशन दे कि आपको थर्ड राउंड में इतनी CUT OFF रहेगी तो आपके चांसेस क्या बन सकते हैं, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा CUT OFF कंप्लीटली, तो उसके बाद में मैं आपको कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट भी बताऊंगा। तो चलो पहले डिस्कस कर लेते हैं CUT OFF के बारे में, उसके बाद लेकिन पहले सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, लाइक कर दिया होगा अभी तक नहीं किया है तो कर दो। बाकी चलो स्टार्ट करते हैं CUT OFF किस तरीके से रहेगी। इसी तरीके से मैंने पहले भी आपको CUT OFF बताई थी, तो अब इसी तरीके से इस बार भी बताता हूं मैं किस तरफ कैटेगरी और एक्सपेक्टेड CUT OFF इस तरीके से रहेगी।
तो सेम
तो जनरल कैटेगरी की बात करें तो 608 नंबर प्लस माइनस टू मार्क्स, हो सकता है 606 से लेके 610 तक की CUT OFF आपकी वेरी करे, लेकिन 7 और 9 के बीच में ही यहाँ पर CUT OFF रहने वाली है, तो ये आप ध्यान रख लेना। EWS category में 607 प्लस माइनस टू मार्क्स, तो ये भी आपकी अप टू द मार्क रहने के चांसेज हैं कि ज़्यादा डिफ्लेक्शन देखने को इसमें मिलेगा नहीं। तो अगर इतनी CUT OFF आपकी है तो डेफिनेटली आपको MBBS इस साल मिल जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट बात आती है ओबीसी कैटेगरी में। तो ओबीसी कैटेगरी की 608 नंबर प्लस माइनस टू मार्क्स, तो ये भी ध्यान रख लेना क्योंकि जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी इनकी CUT OFF ऑलमोस्ट सेम ही रहती है। ऑलमोस्ट का यहाँ पर तो एग्जैक्ट सेम ही है, तो यानी कि इनकी सेम ही रहती है, ज़्यादा देखने को नहीं मिलता है उसमें। एससी कैटेगरी की बात करें 480 प्लस माइनस टू मार्क्स, तो यहाँ पर भी आपकी CUT OFF यहाँ पर रह सकती है इतनी ज़्यादा। काफ़ी बच्चे मैसेज भी कर रहे थे कि उनके 437 मार्क्स हैं, 430 मार्क्स हैं, तो क्या उनको कॉलेज मिल पाएगा MBBS या फिर नहीं। तो यहाँ पर थर्ड राउंड तक आपके 480 प्लस माइनस टू मार्क्स हैं, तो यहाँ से आप आइडिया लगा सकते हो कि इतना ज़्यादा डिफरेंस तो देखने को मिलेगा नहीं राउंड स्ट्रे वैकेंसी राउंड तक भी, तो आप यहाँ पर समझ सकते हो कि आपका थोड़ा सा स्कोर कम रह गया है। एसटी कैटेगरी की बात करें 449 प्लस माइनस टू मार्क्स, तो ये CUT OFF यहाँ पर रह सकती है ROUND-3 के अकॉर्डिंग। और मैंने आपको बताया कि क्यों यहाँ पर ROUND-3 के बारे में अभी मैंने ये आपको इन्फॉर्मेशन दी, क्योंकि बहुत से बच्चे हैं जो उनको स्टेट में उनके चांसेस नहीं बन सकते, क्योंकि स्टेट की जो CUT OFF है वो ऑलरेडी ऑल इंडिया कोटे से ज़्यादा रहती है कुछ स्टेट्स की, और कुछ स्टेट बहुत से ऐसे हैं जैसे कि पंजाब हुआ तो और छत्तीसगढ़ हुआ, तो उनकी CUT OFF जो है ऑलरेडी लो ही रहती है, तो वहाँ के तो स्टूडेंट ओनली वहीं के स्टूडेंट एडमिशन ले पाएंगे ना, बाकी स्टेट के स्टूडेंट तो एडमिशन नहीं ले पाएंगे। तो आपने बहुत बार ये देखा भी होगा कि जिन बच्चों के मार्क्स आपसे कम भी होते हैं वो भी MBBS लेके रखते हैं, बट जिन बच्चों के मार्क्स ज़्यादा होते हैं वो रिपीट कर रहे होते हैं। तो उनका यही रीज़न होता है कि अगर उनको कहीं ना कहीं ऑल इंडिया कोटे से कॉलेज नहीं मिल पाता है तो स्टेट कोटे से उनको अलॉट हो जाता है, क्योंकि वहाँ के स्टेट की CUT OFF ऑल इंडिया कोटे से कम रहती है।
और जिन बच्चों के ज़्यादा मार्क्स हैं उनको कॉलेज नहीं मिला होता है, उसका यही रीज़न होता है कि ऑल इंडिया कोटे से तो उनको कॉलेज नहीं मिला क्योंकि उतने मार्क्स उनके नहीं थे कि ऑल इंडिया कोटे से मिले, बट स्टेट कोटे में भी इतने ज़्यादा मार्क्स नहीं थे क्योंकि ऑल इंडिया कोटे से भी उनके, उनको कॉलेज अलॉट नहीं हुआ, तो स्टेट में क्योंकि उनकी कट ऑफ ज़्यादा रहती है ऑल इंडिया कोटे से, तो वहाँ पर तो चांस हो ही नहीं सकता। तो इस वजह से वो रिपीट कर रहे होते हैं नेक्स्ट ईयर भी। तो ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है बच्चों की। तो आप आई होप आपका ये भी डाउट कंप्लीट हो गया होगा कि काफ़ी सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनके ज़्यादा मार्क्स होते हैं वो रिपीट कर रहे होते हैं, और जिनके कम मार्क्स होते हैं, सेम कास्ट की बात कर रहे हैं, अगर कैटेगरी सेम भी है, कास्ट सेम भी है, तो भी वो रिपीट कर रहे होते हैं, क्योंकि स्टेट अलग-अलग होने की वजह से काफ़ी बार ऐसा देखने को मिलता है। तो ये आपको समझ आ गया होगा। तो मैंने कट ऑफ आपको इन्फॉर्मेशन दी कि कितनी कट ऑफ रहने के चांसेज हैं राउंड थ्री के लिए। तो इसके लिए आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन अगर और कुछ चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बता देना, हम आपकी क्वेरी का रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। इसके साथ साथ अगर आपका कोई डाउट है, आपका रैंक, आपका स्कोर, वो आप डाउट कमेंट करके पूछ सकते हो। बाकी और किसी भी चीज़ के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो भी आप कमेंट करके बता सकते हो। और आप ये भी बता सकते हो कि आपको ये इन्फॉर्मेशन जो यहाँ पर अवेलेबल करवाई जाती है वो कैसी लगती है। आई मुझे बिलीव है कि बहुत से बच्चों का फ़ायदा होता होगा और काफ़ी सारी नई नई चीज़ें सीखने को मिलती होंगी कि इस तरीके से भी होता है काउंसलिंग में। तो ये बहुत सारी नई नई चीज़ें यहाँ पर हम आपको बताने की कोशिश करते हैं। बाकी अगर आप अपडेट रहना चाहते हो सारी इन्फॉर्मेशन से तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, ताकि हम आपको जैसे ही वीडियो अवेलेबल हो आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए। बायोलॉजी से रिलेटेड तीनों सब्जेक्ट जो नीट 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग वीडियोज हम लाने वाले हैं, जिससे कि आपकी प्रिपरेशन में चार चांद लग जाएंगे। तो मेक श्योर कर लेना कि चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, लाइक कर देना, अभी से अभी तक भी नहीं किया है तो कर देना प्लीज़, बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और सब्सक्राइब जरूर करना ताकि, और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि थोड़ा कॉन्फिडेंस बूस्ट हो। तो आई होप कि आपको कट ऑफ के बारे में इन्फॉर्मेशन मैंने दे दी है थर्ड राउंड के बारे में। बाकी जैसे ही किसी स्टेट के रिजल्ट और ऑल इंडिया कोटे के रिजल्ट की इन्फॉर्मेशन आएगी हम आपको जानकारी देते रहेंगे इसी तरीके से। तो मिलते हैं नए अपडेट नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद।